CM yogi के मंच से गायब बृजभूषण, बृजभूषण बनाम cm yogi, Kaiserganj में मचा सियासी बवाल। Kaiserganj Lok Sabha क्षेत्र में रविवार को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने पयागपुर विधानसभा क्षेत्र में चुनावी रैली को संबोधित किया। इस दौरान यहां के प्रत्याशी करण भूषण सिंह उनके साथ मौजूद रहे। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि मौजूदा भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह ने Yogi Adityanath के मंच पर नजर नहीं आए। बता दें कि अभी कुछ दिन पहले ही बृजभूषण शरण सिंह ने सिर्फ पीएम मोदी को ही अपना नेता बनाया था। यानी एक खास न्यूज चैनल से बातचीत करते हुए उनसे जब सवाल किया गया कि आपके नेता cm yogi हैं, इस पर मुस्कुराते हुए उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया और कहा कि मेरे नेता सिर्फ पीएम मोदी ही हैं। उनके मंच पर ना शामिल होना क्षेत्र में चर्चा का विषय बना हुआ है। बता दें कि जिस तरीके से बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ महिला पहलवानों ने गंभीर आरोप लगाए, उसके बाद दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने उनके ऊपर आरोप भी तय कर दिए। इसके बाद से बृजभूषण शरण सिंह की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ रही हैं। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी ने उनका टिकट काटकर उन्हीं के बेटे करण भूषण सिंह को kaiserganj lok sabha seat से प्रत्याशी बनाया, तो वहीं कोर्ट का फैसला आने के बाद बृजभूषण शरण सिंह को बड़ा झटका लगा। उसके बाद से cm yogi के साथ मंच पर ना दिखना अब देश की राजनीति में चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि बृजभूषण शरण सिंह छह बार के सांसद हैं और एक बड़े दिग्गज नेता हैं और यही वो कारण है कि उनको लेकर के BJP लगातार असमंजस की स्थिति में थी और कहीं ना कहीं बृजभूषण शरण सिंह को पहले भी ये ऑफर था कि उनके परिवार से कोई भी सदस्य चुनाव लड़ सकता है। हालांकि बृजभूषण शरण सिंह भारतीय जनता पार्टी को आंख दिखाते हुए साफ तौर पर उन्होंने कहा था कि मैं ही चुनाव लड़ूंगा और साफ तौर पर उन्होंने इच्छा जताई थी। हालांकि जिस तरीके से अब Yogi Adityanath बनाम बृजभूषण शरण सिंह का जो विवाद है वो कहीं ना कहीं बढ़ता चला जा रहा है। पहले भी देखा गया है कि बृजभूषण शरण सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के कई फैसलों पर सवाल उठाते हुए नजर आए हैं। फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि आखिर बृजभूषण का मंच पर ना आना भारतीय जनता पार्टी के लिए फायदेमंद रहेगा या फिर नुकसानदायक साबित होगा। फिलहाल आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें next9political byte के साथ।